सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं राहुल और आप देख रहे हैं civil engineering solution study channel.
सभी साथियों को मेरा नमस्कार और सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो काफ़ी ख़ास वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं draw the L section of a brick masonry trapezoidal weir crest. आज की इस वीडियो में हम जो है एक draw the L section of weir, weir का जो L Section होता है उसको ड्रॉ करेंगे और जो ड्रॉ है वो किस तरह से होगा वो आपको बहुत अच्छे से समझना है। दोस्तों, वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन इसमें जो बताए गए एक एक स्टेप आपको बहुत अच्छे से समझाए जाएंगे, क्योंकि अगर कोई भी स्टेप अगर छूटता है तो वो आपके लिए काफ़ी दिक्कत भरा हो सकता है, क्योंकि कहीं से अगर छूट गया तो वो आपका आगे का स्टेप आप नहीं बना सकोगे। तो प्लीज़ वीडियो को एक एक स्टेप को आपको शुरू से देखना है। और साथियों, एक रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर अभी तक आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि जो भी हमारी नई वीडियो आए आप लोगों के लिए वो आप तक पहुंच जाए। और हमें कमेंट करिएगा कि आपको जो भी अगर टॉपिक पर वीडियो अगर बनवानी हो या फिर जो भी आपको टॉपिक लगता हो कि सर इस पर वीडियो बनाएं, तो हम उस पर वीडियो बनाकर आपको पर्सनली सेंड करेंगे। उसके लिए आपको हमारे चैनल को ज्वाइन करना होगा, ठीक है। फिर हम आपके लिए पर्सनली वीडियो बनाकर भी डाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मेरे पास इतनी बड़ी ड्राइंग नहीं है फ़िलहाल, तो मैं इस जो आपको दिख रही है यहाँ पर इस पे मैं आपको बनाऊंगा और वो आप फिर आपको जो है यहाँ से लिया हुआ डाटा आपको अपनी ड्राइंग शीट पे बनाना है। तो सबसे हम पहले यहाँ पर स्केल मानेंगे। साथियों, इसमें जो है हमारे पास दो डायमेंशन है, एक तो मीटर में है और दूसरी आपको एमएम में है। ये जो जहाँ पर मैं निशान लगा रहा हूँ ब्लैक ब्लैक, ये आपको एमएम में डायमेंशन दे रखी है। ये चीज़, ये जो है वो डायमेंशन एमएम में है और ये ठीक है। और इन जो एमएम में डायमेंशन है उनके लिए आपको स्केल मानना है one M M equal to hundred M M. अगर कहीं पर सौ एम एम कोई दूरी है तो उसको आपको यहाँ ड्राफ्ट पे, जो ग्राफ पेपर है या फिर जो ड्राइंग शीट है उस पर एक एम एम मानना है। और अगर दूसरा हमें स्केल लेना है one centimetre equal to two metre या वन मीटर, ठीक है। आप इनमें से दो मीटर या एक मीटर कुछ भी ले सकते हैं। माना कि हमने यहाँ जो है वो ले लिया है वन सेंटीमीटर, मतलब सौ, वन सेंटीमीटर इक्वल टू सौ सेंटीमीटर, ये वाला हम स्केल यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो अब हमें शुरुआत कहाँ से करनी है, आइए शुरुआत करते हैं।
<clears throat> साथियों, सबसे पहले आप लोगों को मैं ऐसे ही फ्री हैंड बनाऊंगा, ठीक है, फ्री हैंड बनाऊंगा, लेकिन आपको स्टेप बाय स्टेप देखना है कि कौन सा स्टेप कब स्टार्ट हो रहा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक लाइन खींचते हैं, ये कहलाती है टॉप विड्थ। कौन सी खींचेंगे? ये आपकी टॉप विड्थ है, कितनी है? 1.8 में, 1.8। दोस्तों स्केल का विशेष ध्यान रखें कि कुछ स्टूडेंट्स स्केल लेने में दिक्कत करते हैं, तो हमारा जो स्केल है वो 1.8 मीटर है। तो जहाँ जब हम 1 रेशियो 100 का लेते हैं, कितना लेते हैं, 1 अगर 100 का जब स्केल लेते हैं तो सपोज दैट 1.2 मीटर हो या 2.5 मीटर हो या 5.8 मीटर हो, तो जितना भी ये हो रहा है वो आपका सेंटीमीटर में हो जाएगा, ठीक है। 1.2 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर और 5.8 सेंटीमीटर की लाइन यहाँ पर खींचनी पड़ेगी। अब यहाँ देखिए 1.80 मीटर है, तब आपको ये जो लाइन है आपकी ये यहाँ आपको 1.8 सेंटीमीटर की लाइन खींचनी है। उसके बाद आपको हाइट देखनी है, height of weir. Height of weir कितनी है? 2 मीटर। जब 2 मीटर को, जब 1 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर माना है हमने, कितना माना है? 1 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर या 100 सेंटीमीटर, तो 2 मीटर के लिए 2 सेंटीमीटर हो गया। तो आप स्केल से 2 सेंटीमीटर की लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लोगे, ठीक है। ये आप यहाँ पर ड्रॉ करेंगे 2 सेंटीमीटर की, ठीक, 2 सेंटीमीटर की लाइन आपने ड्रॉ कर दी। अब देखिए जैसे ही ये हाइट आ गई कितनी, 2 मीटर, ये 1.8 मीटर। अब क्या करना है, ये जो है ये हमारी कहलाती है इस साइड से अप स्ट्रीम और इस साइड में डाउन स्ट्रीम। क्या कहलाएगी? ये कहलाएगी डाउन स्ट्रीम। अब जो है इसके बाद आपको फ्लोर बनाना है। क्या बनाना है? ये बनाना है cement concrete floor up stream 200 thick with suitable supporting cut off wall. अभी जो है पहले हम फ्लोर बनाते हैं, उसके बाद कट ऑफ वॉल बनाएंगे, ठीक है। तो फ्लोर के लिए सबसे पहले आपको यहाँ से जो 1.2 मीटर विड्थ है, बैकिंग जो होती है वो जो दीवार हमने बनाई है, ये जो दीवार है इस दीवार को बेस प्रदान करने के लिए ये बनाई जाती है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, 1.2 मीटर, 1.2 मीटर है तो इसका मतलब 1.2 सेंटीमीटर। तो आप स्केल से जो भी आएगा तो वहाँ से 1.2 सेंटीमीटर ऐसे डॉटेड लाइन बना देंगे, ठीक है, डॉटेड लाइन बना देंगे, ये आ गई आपकी 1.2। अब उसके बाद जो है यहाँ 1.2 के बाद फिर ये जो लेंथ आती है, length of cement concrete floor, ये हो जाएगा, ठीक है। अब ये पूरी लेंथ यहाँ पर बनाते हैं तो 2.5 के बाद आपका आ जाएगा, मैं फ्री हैंड बना रहा हूँ साथियों, आपको बस जैसे जैसे मैं कहता जाऊँ वैसा वैसा आपको करना है। 2.5 स्केल में जब चेंज करोगे 1 मीटर में तो 2.5 सेंटीमीटर आ जाएगा। कितना, यहाँ से यहाँ तक 2.5 सेंटीमीटर, कितना आ गया 2.5 सेंटीमीटर। अब देखिए 2.5 के सेंटीमीटर के बाद 900 mm है, तो 900 mm के लिए हमने बताया था 1 mm इक्वल टू 100 mm। अगर कहीं पर 100 mm की कोई दूरी है उसको एक एम एम लिखना है, और 900 है तो एक एम एम बराबर 100, तो 9 एम एम बराबर 900। तो यहाँ पर आपको जो खींचनी है वो 9 एम एम खींचनी है। कितनी खींचोगे, ये आपका 9 एम एम हो गया, ठीक है, 9 एम एम हो गया। फिर, फिर आप खींचोगे ये, उसके बाद कितना है, 9 के बाद है 5.8, ये आपका आ गया 5.8। फिर आपका 900 एम एम है। ये चीज़ आप डॉट लगा लोगे। <clears throat> देखिए मैं फ्री हैंड बना रहा हूँ, आपको स्केल से बनाना है, ठीक है। ये देखिए ये आपका 900 मतलब 9 एम एम आ जाएगा, यहाँ से यहाँ तक 9 एम एम की यहाँ इससे खींच लोगे, जैसे ये है, ये, ये 9 है तो यहाँ से यहाँ तक 9 एम एम हो गया। 9 एम एम का मतलब होता है 900 एम एम, क्योंकि 1 एम एम इक्वल टू सौ एम एम का स्केल मानना है, तो 100 एम एम बराबर एक एम एम, तो 900 एम एम बराबर 9 एम एम। अब ये आ गया, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब उसके बाद फिर से 5.8 है, तो यहाँ से फिर से हम 5.8 खींचेंगे, ये फिर से डॉट बना देंगे और यहाँ लिख देंगे 5.8। अब 5.8 के बाद फिर से हमारी कट ऑफ बॉल है, ये जो होती है, ये जो डायमेंशन कहलाती है, ये जो बना ये सपोर्टिंग कट ऑफ बॉल, तो आपको ये जो है सपोर्टिंग कट ऑफ बॉल है। उसके बाद फिर से 9 एम एम यहाँ से 5.8 सेंटीमीटर की लाइन ये आ गई यहाँ से। अब जैसे पॉइंट लगा लो उसके बाद 9 एम एम यहाँ से, तो ये हो जाएगा 9 एम एम, तो ये 9 एम एम हो गया, ये हो गया पॉइंट। अब ये अब कितना है, इसके बाद 600, तो यहाँ पर 6 सेंटीमीटर की लाइन खींच लोगे। कितना खींचोगे आप, 6 सेंटीमीटर की लाइन खींचोगे।
ये आपका छः सेंटीमीटर की हो गई। यहाँ से छः सेंटीमीटर मतलब छः, छः मीटर मतलब छः सेंटीमीटर, क्योंकि स्केल हमने लिया है एक सेंटीमीटर इक्वल टू एक मीटर, तो छः मीटर मतलब छः सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए, अब सबसे पहले आपको अब क्या करना है, ये आपकी दूरी आ गई, ठीक। अब इस दूरी को उसके बाद, उसके बाद जो हम से इसके बाद जैसे ही फर्स्ट ये हुआ, सेकंड हुआ, थर्ड ये पूरी फ्लोर बनाई। अब उसके बाद जो दो सौ एम एम थिक बनाएंगे, दो सौ एम एम का मतलब है दो एम एम। आप यहाँ से ये दो एम एम हो गया। अब इस दो एम एम का पूरा यहाँ तक हल्की सी पेंसिल और दो एम एम यहाँ से जो लास्ट वाली जो कट ऑफ वॉल आप बनाएगी, यहाँ से नीचे की तरफ को हम दो एम एम लेंगे ये। अब इस दो एम एम से यहाँ पर इसको पूरा अच्छे से मिला देंगे, ठीक है। ये, ये पूरा इसको अच्छे से मिला देंगे, इसको यहाँ मिलाएंगे, इसको यहाँ मिलाएंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया क्या, ये हमारा हो गया ये चीज़ यहाँ से यहाँ तक फाइव पॉइंट, ये यहाँ से और ये यहाँ तक थी और ये यहाँ तक थी, ठीक है। ये जो है वो नाइन हंड्रेड है, ये नाइन हंड्रेड है और ये भी नाइन हंड्रेड है। ये छः मीटर यहाँ से है और ये छः मीटर यहाँ से, ठीक है। अब उसके बाद ये सीसी हो गया, ये हो गया सीसी दो सौ थिक, ठीक है, सीमेंट कंक्रीट दो सौ थिक, दो सौ थिकनेस का ये हो गया। अब उसके बाद सैंड फिलिंग करेंगे। सैंड फिलिंग कितनी करेंगे, डेढ़ सौ एम एम। अब डेढ़ सौ का मतलब डेढ़ एम एम, क्योंकि सौ एम एम बराबर सौ एम एम बराबर एक एम एम, तो डेढ़ सौ बराबर डेढ़ एम एम। तो यहाँ से वही सेम प्रोसेस करेंगे, थोड़ा सा यहाँ अप्रॉक्सीमेट मतलब मान लेंगे आपका ये हो गया, ठीक है। अब इसको फिर से आप मिला दोगे। साथ ही वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे तो हम इजीली जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक। ये हो गया। अब उसके बाद ये क्या हो गया, सैंड फिलिंग हो गई। अब पडल कॉम्पैक्टेड करेंगे। क्या करेंगे, पडल कॉम्पैक्टेड का मतलब होता है कि जो यहाँ गड्ढे होते हैं पानी वगैरह के, उनको भर दिया जाता है। कितना पडल कॉम्पैक्टेड से उनको भर दिया जाता है, और वो कितना हम करते भरते हैं एक सौ पचास एम एम तक। फिर से जितना ये है सेम उतना ही अप्रोक्सीमेट यहाँ से निशान लगाएंगे ये, और यहाँ से निशान लगाएंगे ये, ठीक है। इसको हम फिर से मिला देंगे ये चीज़, आपका ये हो जाएगा। इसको फिर से आप यहाँ मिलाओगे और इसको आप यहाँ मिलाओगे, ठीक है। इसको अब जो यह ये चीज़ दूरी थी, ये एक बात ध्यान रखना, अब जो आपने लास्ट में जो पडल कॉम्पैक्टेड है ये चीज़, ये सीसी हो गया, ये आपका क्या हुआ, ये सैंड फिलिंग हो गया, ये आपका क्या हो गया, ये आपका हुआ पडल कॉम्पैक्टेड हुआ, ये पडल कॉम्पैक्टेड हो गया, ये सैंड फिलिंग हो गया, ये पडल कॉम्पैक्टेड हो गया। अब जो पडल कॉम्पैक्टेड की नीचे वाली लाइन है, इस लाइन को आप आगे बढ़ा दोगे, ठीक है, और कितना बढ़ाओगे, जितना यहाँ तक है, इसको आगे बढ़ाओगे, इसको फिर यहाँ तक इसे मिला दोगे। <clears throat> फिर जो यहाँ हमारा पडल कॉम्पैक्टेड था उसको हम यहाँ तक बढ़ाएंगे, ठीक है। ये ये पूरा बढ़ा देंगे क्योंकि इसको फिर आपको मिटा देना है, ये जो चीज़ है इसको। ये पडल कॉम्पैक्टेड हो गया आपका ये, ठीक है, ये पडल कॉम्पैक्टेड और ये सैंड फिलिंग, ठीक है, ये आपका सैंड फिलिंग हो गया। अब देखिए अब क्या करना, अब हमारे लिए बनाना है cut off wall. Cut off wall यहाँ से यहाँ तक तो ये आप सेम निशान लगा दोगे, इसको आपको बढ़ाना है ऐसे, ठीक है। ये अब इससे नीचे 400 नीचे आप लोगे, 400 का मतलब 4 एम एम, कितना आप जो 4, आ, ये लोगे 400 होगा तो आपको यहाँ तक 4 एम एम लेना है, ये भी आपको यहाँ तक 4 एम एम लेना है, ठीक है। ये 4 एम एम हो गया, फिर इन दोनों को आपको मिला देना है। यहाँ भी ऐसे ही ये चीज़ हो गई, ये आप यहाँ तक लाओगे, फिर इस जस्ट इसके नीचे जो पडल कॉम्पैक्टेड की नीचे वाली थी इससे 4 एम एम नीचे, 4 एम एम, और यहाँ भी 4 एम एम नीचे, और इनको आप फिर से मिला दोगे, ठीक है। एक यहाँ पर कट ऑफ ये बॉल है, यहाँ तक ऐसी आएगी, यहाँ तक ऐसे ही होगा, फिर उसके जस्ट नीचे आपको 4 एम एम फोर एम एम करना है, इधर भी फोर एम एम करना है, ठीक है। फिर ऐसे ही इसको मिला देना, ठीक है। ये इतना आप स्टेप समझ गए होंगे। ये फिर क्या करना है, फिर यहाँ से ऑफसेट देना है इसकी फुटिंग बनाने के लिए, ठीक है। अब आप फुटिंग बनाने के लिए कितना ऑफसेट दोगे, ठीक है, ये आपको मैं बना दे रहा हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इस तरह से ये इसकी फुटिंग है। अब करना क्या है, माना कि ये कितना है, ये है 900 हंड्रेड एम एम। ये जो फुटिंग की जो डेप्थ है वो इतनी मीटर है, 1.3 मीटर हमने मान लिया कि जो फुटिंग है ये वाली, जो इस साइड में जो कट ऑफ बॉल है, इसको कर्टेल बॉल भी बोलते हैं, कौन सी बोलते हैं, कर्टेल वेल बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कर्टेल वेल भी बोलते हैं। अब देखिए यहाँ 900 है तो ये कितना होगा, माना कि यहाँ 100 हमने लिया, कितना? 100 100 लिया है, 100 का मतलब हो गया एक एम एम, तो आपको यहाँ से एक एम एम लेना है, जो भी है यहाँ से एक एम एम, इधर से एक एम एम लेना है, और यहाँ तक आपको 200, ये जो है वो 200 लेना है, <clears throat> ठीक है। ये एक एम एम और एक दो एम एम, एक एम एम दो एम एम। अब देखिए ये कितना हो गया, 9 था, 9 और 900, एक हंड्रेड और 10 और इधर 11। अब करना कितना है, अब आपको ये भी, ये 100 और ये भी 100, 1 M M and 1 M M, फिर इसको आपको करना है 200 कर दीजिए, फिर आप ये, ये आपका फुटिंग बनकर तैयार हो जाएगी। ये 1 M M, two M M, 1 M M, two M M, फिर आप यहाँ से करोगे ये फुटिंग बनकर तैयार हो जाएगी। उसके बाद इसको आप जो ब्रिक का सिंबल है इससे आप आसानी से इसे देखा, ये आपका कंक्रीट होगा, कंक्रीट, ठीक है। सेम प्रोसेस यहीं करनी है, यहाँ थोड़ा सा आपको ज़्यादा देना है। मान यहाँ क्या करना है, इसकी जो फुटिंग है अब बना देते हैं, फुटिंग जो है इसकी वो रखनी है कितनी, 1.2। फुटिंग कितनी रखनी है, 1.2 रखनी है। तो क्या करोगे, इधर और इधर वन एक सौ पचास एम एम इधर और एक सौ पचास एम एम इधर, ये आपको इस तरह से फुटिंग बनानी है, ठीक है।
ये आप बना दोगे ये, तो इसकी जो दूरी होती है, ये विड्थ होती है, वो 1.2 होगी। ठीक, ये 900 था, ये 900 एम एम था, 900 एम एम में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ जोड़ोगे तो आपका 1200 एम एम हो जाएगा, मतलब 1.2 एम एम हो जाएगा। ये आपका, ये आपका यहाँ कंक्रीट हो जाएगा। ठीक है, डेढ़ एम एम और ये आपका 200 एम एम, यहाँ गहराई 200 एम एम मान लीजिए। अगर कट ऑफ वॉल की अगर बात करेंगे तो ये जो चीज़ है वो आप पर डिपेंड है। यहाँ आप 1.2 की जगह 1.3 भी मान सकते हैं, यहाँ 1.3 की जगह 1.4 भी मान सकते हैं। ये जो ऑफसेट है यहाँ आपने 100 दिया है, यहाँ जैसा चाहे वैसा आप मान सकते हो। अगर यहाँ वन, यहाँ अगर ये विड्थ बढ़ा रहे हो तो आपको ये भी बढ़ाना पड़ेगा। तो अब जैसे यहाँ है 150 लिया था तो इसका मतलब कितना है, आप थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा, देखिए ये 150 और ये 200, अब सेम इसमें भी यही करना है, थोड़ा वैसा बन रहा है यहाँ पर, ये इस तरह से, ये डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और ये 200, और ये जो पूरी हो गई ये हो गया आपका 1.2 मीटर। तो ये, ये वाले और ये सेम बनानी है। ठीक है, अब <clears throat> उसके बाद यहाँ से ये था, ये दूरी थी ये, अब इसको 6 मीटर था, यहाँ से 6 मीटर आपको ये करना है, ये वाला, इसको आप कोई भी स्लोप देके इस तरह से स्लोप दे सकते हो। ठीक है, ये आपका यहाँ हो गया, ये आपका हो गया boulder pitching, B O U L D E R P I T C H I N G. यहाँ ये जो है साइड में लास्ट में मोटे-मोटे पत्थर रख दिए जाते हैं। ठीक है, तो मैं थोड़ा यहाँ जूम करके दिखा देता हूँ, चलिए बाद में दिखाऊंगा। अब देखिए ये आपका जो अप स्ट्रीम साइड था ये पूरा कंप्लीट हो जाता है। ये जो होती हैं ये इन्हें बोलते हैं हम कट ऑफ वॉल, क्या बोलते हैं, कट ऑफ वॉल बोलते हैं। अब देखिए यहाँ से इससे आपको नीचे थोड़ा सा नीचे डालना है, कितना, 200 नीचे आना, इस पॉइंट से यहाँ तक 200, 200 का मतलब होता है 2 एम एम, कितना, 200 मतलब 2 एम एम आपको नीचे आना है। आप जो यहाँ से 200 नहीं, आपको 300 भी ले सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। ठीक है, तो हमने यहाँ पर कितना लिया है, 200 लिया है। अब उसके बाद यहाँ पर हम ऑफसेट देंगे ये, ये ऑफसेट देंगे कितना, वन पॉइंट वन फिफ्टी का। कितना देंगे, डेढ़ सौ का, यहाँ दो सौ, यहाँ डेढ़ सौ। दो सौ का मतलब होता है इस पॉइंट से जब यहाँ आओगे तो टू एम एम और यहाँ से इधर जाओगे तो वन एम एम, ठीक है, two M M and one M M. फिर आपको यहाँ इससे नीचे, नीचे लेना है, ये नीचे लेना है कितना, फाइव हंड्रेड। कितना लेना है, फाइव हंड्रेड मतलब फाइव एम एम। कितना लेना है, फाइव एम एम। यदि अब क्या बनाना है, विड्थ ऑफ फुटिंग। क्या बनाना है, विड्थ ऑफ फुटिंग। यदि आपको विड्थ ऑफ फुटिंग नहीं दे रखी है तब आप विड्थ ऑफ फुटिंग मान सकते हो यहाँ पर, width of footing of weir. जो weir की विड्थ ऑफ फुटिंग है हमने मान ली थ्री पॉइंट फाइव मीटर, साढ़े तीन मीटर हमने अगर विड्थ ऑफ फुटिंग मान ली तो साढ़े तीन मीटर का मतलब होता है साढ़े तीन सेंटीमीटर। तो आप जो है यहाँ पर अभी साढ़े तीन सेंटीमीटर की इस तरह से लाइन खींचोगे, ठीक है, इस तरह से साढ़े तीन सेंटीमीटर की। इसको भी आप अब कैसे करना है ध्यान सुनिए। अब ये जो आपने लाइन खींची साढ़े तीन सेंटीमीटर की, अब इस पॉइंट से आपने यहाँ कितना ऊपर किया था पाँच सौ, तो यहाँ भी फाइव हंड्रेड करना है। फाइव हंड्रेड आपने किया मतलब फाइव एम एम किया स्केल से, क्योंकि scale equal to one M M equal to hundred M M है, तो पाँच सौ एक एम एम बराबर सौ, तो पाँच एम एम बराबर पाँच सौ। अब यहाँ कितना आपने डाउन किया, यहाँ किया इधर डेढ़ सौ, तो आप इधर भी डेढ़ सौ करोगे। कितना करोगे, डेढ़ सौ करोगे। कितना, डेढ़ सौ करोगे, ठीक है। अब डेढ़ सौ, फिर उसके बाद आपको कितना आपने यहाँ किया, यहाँ कितना उठाया, यहाँ उठाया आपने दो सौ, ये चीज़ हो गई और ये हो गया आपका दो सौ। अब जो ये पॉइंट है और इस पॉइंट है, इसको आप अब स्केल से मिला दोगे। क्या करोगे, इससे आप स्केल से मिला दोगे, ये हो गया आपका वेटर, ठीक। अब ये जो पॉइंट था इसको आप यहाँ से ईज़िली मिला दोगे, ठीक है। ये, ये आपका मिल गया ये चीज़, ठीक है। तो ये है, अब <clears throat> ये मिल गया। ये चीज़ आपका होता है, ये कंक्रीट का बना होगा, ये भी आपका इसके बाद बनेगा, ये आपका ब्रिक का ही होगा। अभी नीचे की फुटिंग आपको और बनानी है, ठीक है, ये माना कि 3.5 मीटर थी ये, यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, अब उसके बाद क्या करना है, सिस्टर्न लेना है 6 मीटर। 6 मीटर क्या है, ये आपका सिस्टर्न हो गया, ये 6 मीटर का सिस्टर्न लेना है। तो आप यहाँ से यहाँ 6 मीटर का इस पॉइंट से, इस पॉइंट से ये जो पॉइंट है यहाँ से 6 मीटर की एक लाइन खींचोगे। ये माना कि आपने ये लाइन 6 मीटर की खींची, 6 मीटर, और इसको आप आगे तक बढ़ा दोगे। ठीक है, आप फिर इसको भी बढ़ा दो, क्योंकि यहाँ पर ये हो गया अप स्ट्रीम, वो सॉरी डाउन स्ट्रीम फ्लोर, और ये आपका डाउन स्ट्रीम फ्लोर। आपको क्या है, यहाँ से ये कहलाता है सिस्टर्न, सिस्टर्न। ये क्या करता है कि जो पानी गिरता है उसकी एनर्जी को कम करता है। ऐसे यहाँ बेस होता है तो यहाँ से जब पानी गिरेगा तो उसके लिए बेस तैयार किया जाता है, इसीलिए यहाँ डबल फ्लोर बनाया जाता है। ये हमारा जो होता है वो कंक्रीट का होगा, ये भी आपका कंक्रीट का बना होता है। ठीक है, अब उसके बाद देखिए ये after cistern down stream, after down stream floor after cistern दस, दस मीटर। एंड अब यहाँ पर आपको एक जो ये बताई थी, so the standing well of suitable size on down stream, आपको एक स्टेनिंग वेल डिज़ाइन करनी है, सुटेबल साइज उसका लेना है ऑन डाउन स्ट्रीम। ये अप स्ट्रीम था और ये डाउन स्ट्रीम है। अब आपको न, यहाँ से ये आपका 6 मीटर आ गया, मतलब 6 सेंटीमीटर की लाइन यहाँ से आपने खींची। अब यहाँ से नाइन एम एम लोगे, कितना, नाइन एम एम, क्यों, क्योंकि ये नौ, नाइन हंड्रेड एम एम है, तो नाइन हंड्रेड एम एम का मतलब स्केल में जब आप चेंज करोगे इस वाले से तो नाइन एम एम आ जाएगा। और यहाँ तक जो ये चीज़ है, ये इस जो लेते हैं हम 3 मीटर हाइट ली हमने, माना कि इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट 3 मीटर है, और ये चौड़ाई हो गई। ये बाकायदा आप फिर इसको स्केल से नाप सकते हो ये, ठीक है, यहाँ से ऐसे आप लोग ले सकते हो, ये चौड़ाई हो गई। ये यहाँ से आपका ये जो होगा वो 200 एम थिक हो गया आपका, ये, ये हो गया 200 थिक सीसी फ्लोर, और ये हो गया 500 थिक सीसी फ्लोर। अब ये आपका इस तरह से बनता है, ये यहाँ तक आपका कंक्रीट, सॉरी ये जो यहाँ इस तरह से होता है, ये ब्रिक ऊपर से ब्रिक बनाया जाता है और इसमें अंदर से कंक्रीट भर दी जाती है। इसको जो ये होता है इसी को बोलते हैं ब्रिक स्टेनिंग। क्या बोला जाता है? ब्रिक स्टेनिंग बोला जाता है। और यहाँ पर फील्ड कंक्रीट, इसके अंदर कंक्रीट को फिल कर दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए ये 900 आ गया, ये यहाँ से यहाँ तक 900 मतलब 9 एम एम। अब उसके बाद ये आपका साइज़ था। अब आपको क्या लेना है, ये 10 मीटर का 10 मीटर बनाना है। अब फिर एक 10 मीटर की लाइन खींचोगे, ये यहाँ से इसके बाद 10 मीटर की लाइन लोगे, ठीक। उसके बाद ये माना कि 10 मीटर आ गया। अब 10 मीटर के बाद फिर से आपको क्या बनाना है, एक कट ऑफ वेल बनानी है। ये जो साइज है इसका, ये आप 900 भी ले सकते हो, 500 भी ले सकते हो, आप 600 एम एम भी ले सकते हो, जैसा चाहें आप लोग यहाँ पर इसकी थिकनेस ले सकते हो, ठीक है। अब ये हो गया आपका 10। अब यहाँ आपको क्या बनाना है, इसके बाद फिर से आपको 9 एम एम एक कट ऑफ वॉल बनानी। ये जो चीज़ है आप यहाँ से फिर ये लेके आओगे यहाँ तक, ये हो गया, ठीक है। इसको आप यहाँ इस तरह से बनाओगे, अभी मैं बताऊंगा इसको यहाँ, ये आपका ये चीज़, तो ये जो है आपका यहाँ तक ये, ये चीज़ आपका ये 200 थिक हो गया, ये, ये 500 हो गया, ठीक है। 200 थिक था ये चीज़ और ये 500। अब ये जो चीज़ है आपका ये, ये है कट ऑफ वॉल, ये है कट ऑफ वॉल बनाई। ये कितना है, ये जो लिया आपने ये और ये, ये आपका 900 है और ये आपका 1.2 है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक 1.2 और ये 9, तो ये कितना आप यहाँ से यहाँ तक कितना लोगे, वही 150 लोगे, इधर भी 150 लोगे। यहाँ से ये आपका यहाँ तक तो है ही, यहाँ तक, इससे नीचे कितना बनाना है ये भी तो होगा। मान लीजिए ये लाइन आप अब यहाँ से, उसके बाद ये नाइन एम एम हो गया 900, उसके बाद आप पंद्रह मीटर और आगे चलोगे, क्योंकि आपको बॉर्डर पिचिंग करनी है। तो यही जो लाइन थी आप आगे तक बढ़ा दोगे और यहाँ से ये होगा, इसको कोई भी स्लोप दे सकते हो, ठीक है, कैसा भी स्लोप दे दोगे। यहाँ से मान लीजिए इस तरह से आपने स्लोप इसमें दे दिया, यहाँ ये आपका आ गया बॉर्डर पिचिंग, बॉर्डर पिचिंग आ गया, ठीक है। अब ये चीज़ थी, ये कितना लेना है, ये लेना है आपको 400, ये चार एम एम लेना है, ये चार एम एम, ये चार एम एम, ये डेढ़ एम एम, ये दो एम एम, यहाँ हमने 200 लिया है, ये 400, ये डेढ़ सौ, वन फिफ्टी एम एम और ये टू हंड्रेड एम एम। अब स्केल में चेंज करोगे फोर एम एम और आपका डेढ़ M M and two M M, और ये आपका आएगा one point two, one point two centimetre, क्योंकि वन पॉइंट टू मीटर तो ये वन पॉइंट टू सेंटीमीटर हो जाएगा। इस तरह से आप लोग ये कर्टेल वॉल बना दोगे। तो ये था हमारा नीचे का, ये पूरा हो जाता है, ठीक है। अब आपको देखिए ये यहाँ पर कुछ बेड लेवल भी है, यह माना कि यहाँ पर बेड लेवल था वन पॉइंट सत्तानवे पॉइंट फाइव, तो यहाँ से ये कितना डाउन हो गया, ये चीज़ यहाँ का जो बेड लेवल हुआ वो एक सौ सत्तानवे मीटर हो गया। कितना हो गया बेड लेवल 197.5, क्योंकि ये जो आ रहा है ये, या ये आपका यहाँ तक आ रहा, तो ये कितना था, ये 500 होगा। ये चीज़, ये दूरी कितनी होगी आप, ये दूरी ये होगी आपकी 500 एम एम। क्यों, ये 200 ठीक था, ये 200 था, ये 150 और फिर ये 150, 200 और 150 साढ़े चार, साढ़े तीन सौ, दो सौ और डेढ़ सौ साढ़े तीन सौ और साढ़े तीन सौ डेढ़ सौ पाँच सौ। तो आपका <clears throat> ये जो चीज़ है ये, ये है 500। अब आप क्या करोगे इसको ये, अब इसमें आपको एक नीचे फुटिंग और बनानी है। ये क्या करना है, ये फुटिंग आपको और बनानी है, ये चीज़ लास्ट में बना देना आप। इस ये आपको रखना है, ये 600 हो गया और ये आपको दो सौ रख लीजिए और ये आपको दो सौ और ये छः सौ। दो सौ मतलब यहाँ से टू एम एम, फिर six M M, two M M, six M M, अब ये जोड़ दीजिए। अब फोर और four nine, three point nine metre आपका यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा। ठीक है, ये आपकी फुटिंग हो गई। ये क्रस्ट कहलाता है ये चीज़, और ये आपका हो गया बैटर वन इन फोर। ठीक है, वन इन फोर कहलाएगा। ठीक, अगर इसमें अब जैसे मान लीजिए ये कोई फ्लो हो रहा है, यहाँ से पानी फ्लो कर रहा है आपका ये, तो यहाँ से थोड़ा डाउन होगा ये, और ये इस तरह से पानी चला जाएगा ये। तो यहाँ की माना कि हाइट है इसकी टू पॉइंट फाइव मीटर, दो मीटर ये था दो, और यहाँ से ये हाइट जो आपका ये पानी इतना बह रहा है, और यहाँ से ये आपका जो हो जाएगा वो एक सौ निन्यानवे, ये फुल सप्लाई लेवल होता है। ये कितना होगा, फुल सप्लाई लेवल। ठीक है, तो आपका इस तरह से ये हमारा जो draw the L section of weir है, ये कहलाती है फुटिंग ऑफ weir. यहाँ से यहाँ तक ये आपका फुटिंग ऑफ weir. ये आपके स्टेप थे, बहुत ही इजी स्टेप हैं, आप इसको आसानी से समझ सकते हो और ये देख भी सकते हो। ठीक है, ये वीडियो थोड़ी बड़ी है हो गई है, लेकिन आपको एक एक स्टेप बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि कहाँ आपको क्या बनाना है और ये कैसे आपको यूज़ करना है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हमने सीखा कि किस तरह से draw the L section of weir, कि जो weir है उसका L Section कैसे ड्रॉ करना है। ठीक है दोस्तों, अगली वीडियो में हम ऐसे ही टॉपिक पर वीडियो लेकर आएंगे। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।